देवानन की सोवी बर्थ एनिवर्सरी के मोके पर फिल्म हेरिटेज फाउंडेशन दो दिन का फेस्टिवल और्गिनाईस करने जा रहा है इस दोरान मुंबई, हैदराबाद, एहमदाबाद, त्रिवेंदरम, चैन्ने, बैंगलूर, कॉलकत्ता, लखनो, गोहाटी, इंदोर, जैपूर, नाकपूर, दिल्ली जैसे तीश शहरों के 55 सिनेमा हॉल्स में उनकी फिल्मों की स्क्रिनिंग की जाएगी ये फेस्टिवल 26 सितंबर को उनके बर्थडे से दो दिन पहले 23 और 24 सितंबर को मनाया जाएगा फिल्म हेरिटेज फांडेशन ये फेस्टिवल, नेशनल फिल्म डेवलप्मेंट कॉर्परेशन आफ इंडिया और नेशनल फिल्म आर्काइव आफ इंडिया और पी वी आर इनुक्स के एसोसियेशन में सेलिब्रेट किया जाएगा फेस्टिवल की थीम होगी आनन एट दरेट सो, फॉरिवर यंग, इस दुरा उनकी फिल्में हम दोनों तेरे घर के सामने, CID, गाइड, जुएल थिफ और जॉनी मेरा नाम जैसी फिल्मों के स्क्रीनिंग की जाएगी और्गिनाइजर्स के मताबिक यह पहली बार है जब कोई सरकारी बोडी किसी नौन प्रोफिट और्गिनाइजेशन के साथ फिल्म फेस्टिवल के लिए इतने बड़े स्केल पर कॉलेप कर रही है इस फेस्टिवल के लिए नेशनल फिल्म हैरिटेज मिशन के तहत खास तोर पर देवानन्द की फिल्मों को 4K रिजॉल्यूशन में बड़े स्क्रीन पर देखने री स्टोर किया गया है देवानन्द के बेटे और फिल्म मेकर सुनिल अनन्द का कहना है कि उन्हें ये जानकर खुशी हुई कि फिल्म हैरिटेज फाउंडेशन उनके पिता की सोवी बर्थ एनिवर्सरी के मोके पर इस तरह का फेस्टिवल और्गिनाइस कर रहा है Film Heritage Foundation के founder, filmmaker और activist शिवेंद्र सिंग डूंगरपूर है इससे पहले शिवेंद्र सिंग बच्चन Back to the Beginning और दिलिप कुमार Hero of Heroes की screening भी कर चुके है इसी के साथ बने रहे है राज़नमा टीवी के साथ धर देमाद